अगर आप किसी और के बालों को देख के अट्रैक्ट हो जाते हैं कि उनके बाल कितने खूबसूरत लग रहे हैं, कितने स्ट्रेट लग रहे हैं, कितने कर्ली लग रहे हैं और कितने ज़्यादा शाइनी लग रहे हैं, तो आपको उनका सीक्रेट नहीं पता रहता है, क्योंकि वो सिर्फ उनका शो ऑफ रहता है। वो अंदर अपने बालों को इतने सारे ट्रीटमेंट देते हैं जो कि होते हैं पूरे नेचुरल तरीके से। ये आपको भी ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि हम क्योंकि हम लोग क्या करते हैं, उन लोगों को देख लेते हैं और वो चीज़ें हम भी फॉलो करने लग जाते हैं, पर हम उन्हें नेचुरल तरीके से पोषण नहीं देते। उसकी वजह से क्या होता है हमारे साथ कि हम जो हेयर ड्रायर, hair stariaghtner और भी ज़्यादा जो इस प्रकार का हम टॉर्चर बालों में देते हैं ना, तो उससे हमारे बाल उस समय के लिए टेम्परेरी तो खूबसूरत लगने लग जाते हैं, फिर उसके बाद धीरे धीरे झड़ने शुरू हो जाते हैं और फिर हम टेंशन में आ जाते हैं कि फिर हम क्या करें। फिर हम और ज़्यादा कॉस्मेटिक प्रोडक्ट पे जाते हैं। आपके घर में जो भी तेल मौजूद है, आपने देखे होंगे कितने प्रकार के हमारे इंडिया में तेल होते हैं। नारियल का तेल जो सबसे ज़्यादा अच्छा माना जाता है बालों के लिए, अगर आप यही तेल अपने बालों में अगर हफ्ते में एक दो बार भी अच्छे से लगा लेंगे ना इनके सही तरीके से, तो आप कितना भी अपने बालों को टॉर्चर कर लो, स्ट्रेटनर का यूज़ कर लो या हेयर ड्रायर का यूज़ कर लो, आपके बाल बिल्कुल हेल्दी बने रहेंगे, उन्हें किसी भी प्रकार का साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा इन सभी प्रोडक्ट का यूज़ करके भी। क्योंकि मैं भी यही करती हूँ, अगर मैं जब भी स्ट्रेटनर यूज़ करती हूँ तो उसके दो तीन दिन पहले ही मैं अपने बालों को बहुत ज़्यादा ऑयलिंग देती हूँ ताकि वो बाल अच्छे से मजबूत हो जाए। फिर उन पर कितना भी टॉर्चर हुआ करे, ये एक प्रकार से टॉर्चर ही कह सकते, क्योंकि टेम्प्रेरी खूबसूरत तो बना देते हैं, पर एक प्रकार से बालों के नज़रों से अगर देखें तो वो इस प्रकार से है कि बालों पे टॉर्चर हो रहा है। हेयर ड्रायर के या फिर स्ट्रेटनर को यूज़ करने के पहले दो तीन दिन पहले अपने बालों को अच्छे से ऑयलिंग कर लेंगे, या फिर आप हफ्ते में दो या तीन तरीके, दो या तीन बार भी अगर अपने बालों को तेल लगा लोगे ना सही तरीके से, झड़ेंगे नहीं, मजबूत होने जाए होते जाएंगे और इन सभी मशीनों का कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होगा। ये सारे हेयर ड्रायर वगैरह यूज़ करने के बाद बाल बहुत ज़्यादा फ्रीजी हो जाते हैं और तो और साथ में झड़ने भी लग जाते हैं और वाइट हेयर होने लग जाते हैं और साथ ही साथ स्प्लिट एंड्स भी होने लग जाते हैं। तो मैंने आप आज इस वीडियो में आप सभी के साथ बताया है कि आपको तेल सही तरीके से किस प्रकार से लगाना चाहिए। यहाँ पे मैंने लिया है चार प्रकार के तेल, जिसमें है कोकोनट ऑयल, बादाम का तेल और ये Emami seven oil in one में, यानी कि इसमें सात प्रकार के तेल मिले हुए हैं एक ही तेल में, और ये ऑलिव ऑयल फिगारो ब्रांड का। अब आपको क्या करना होगा कि स्टील की कटोरी लेना होगा। जब भी आप तेल लगाओ तो सबसे पहले हाथ में लेके कभी नहीं लगाना चाहिए कि आप हाथ में लेके लगा रहे हो, ये सही तरीका नहीं होता है प्रॉपर। आपको एक कटोरी लेना चाहिए स्टील की और उसमें तेल निकालना है। सबसे पहले मैं इसमें कोकोनट ऑयल निकाल निकालूंगी इस कटोरी में। आप कितने भी वैरायटी के तेल ले लो, कोकोन कोकोनट ऑयल की जगह कोई नहीं ले सकता बालों के लिए, क्योंकि coconut oil is the best hair oil. और साथ में मैंने विटामिन ई के कैप्सूल भी ले रखे हैं। अगर आपके पास बादाम रोगन तेल नहीं है तो उसका सब्सटीट्यूट है विटामिन ई कैप्सूल। अदरवाइज़ आप जितना हो सके आपसे आप बादाम का तेल ही यूज़ करें। कोकोनट ऑयल निकाल लिया, ये मेरे पास पतंजलि ब्रांड का है। आप जो भी लगाते हो और आपको वो परफेक्ट लग रहा हो, सूट हो रहा हो, अच्छा लगता है, उसकी फ्रेगरेंस वगैरह ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं है तो आप उसे कंटिन्यू रख सकते हैं। पर मैं काफ़ी सालों से पतंजलि का यूज़ कर रही हूँ और मुझे बहुत अच्छा बेनिफिट दे रहा है। जितना भी आपके बाल या बालों की लेंथ है उसके हिसाब से आपको ले लेना है। फिर इसमें या तो आप ये इमामी ब्रांड का सात ऑयल मिले हुए हैं, जिसमें इस ऑयल मैंने ये वाला ऑयल मैंने इसलिए लिया है, मान लो अगर आपके पास टाइम नहीं है ये सारे तेल मिलाने का, जैसे आप बाहर जाते हैं किसी के फंक्शन में गए हैं और आपको ऑयलिंग करना है क्योंकि नेक्स्ट डे आपको hair stariaghtner का यूज़ करना है, तब आप ये वाला तेल लेके जाइए और साथ में कोकोनट ऑयल, दैट्स इट. ये आपके लिए परफेक्ट है। आपको अगर फ्रेगरेंस कॉन्शियस है तो आपको क्या करना होगा, सिर्फ पाँच दस मिनट पहले बना के रखना होगा, क्योंकि इसमें थोड़ी सी खुशबू आती है। अगर आपको खुशबू अच्छी लगती है तो कोई बात नहीं, अगर आपकी किसी भी प्रकार की खुशबू से सिर दर्द करता है या फिर और भी प्रकार की प्रॉब्लम होती है तो आप इसे पाँच दस मिनट बना के रख लीजिए ताकि इसकी फ्रेगरेंस जैसे ही उड़ जाए फिर आप अपने से बालों में लगा लेना। क्योंकि मैं अधिकतर ज़्यादा फ्रेगरेंस वाले तेल यूज़ नहीं करती हूँ, मैं ये वाला इसलिए यूज़ करी क्योंकि इसमें सात प्रकार के ऑयल मिले हुए रहते हैं और इसको अच्छे से मिक्स कर लेना होगा। अगर ये ठंड के मौसम में लगा रहे हो तो आप बिल्कुल इसे थोड़ा सा गुनगुना कर लें, तभी आप अपने बालों पर लगाएं, क्योंकि आप गुनगुना करके लगाएंगे ना तो सीधे से वो जड़ के अंदर एब्जॉर्ब हो जाएगा। यदि आप ठंडा ठंडा तेल लगाएंगे तो बालों में ही चिपका रह जाएगा, स्कैल्प पे वो उसकी बालों की जड़ों में नहीं जा पाएगा, जिसकी वजह से क्या होगा, फिर ठंड में वो जो ठंडी हवा लगती है ना तो उसकी वजह से वो बालों में तेल जमा हुआ रह जाता है, जिसके कारण हमें पोषण ही नहीं मिलता। फिर आप ये भी सोचोगे कि हमने तो काफ़ी सारा तेल लगाया, इतने अच्छे अच्छे तरीके से लगाया, इतने अच्छे वैरायटी के तेल हमने खरीदे लगाए, पर हमें कोई बेनिफिट ही नहीं मिल रहा है। वो इसीलिए नहीं मिलता है कि आप इसे सही तरीके से नहीं लगाते हैं। क्योंकि मैं जो कोकोनट ऑयल जो आप देख रहे हैं, मैं इसे थोड़ा सा गुनगुना करके लाई थी, यानी कि मैंने जो बॉटल को है ना, गर्म पानी रहता है उसमें मैंने थोड़ी देर बॉटल को रख दिया था, जिससे वो थोड़ा सा गुनगुना हो चुका है और उसके बाद मैं उसमें सारे तेल मिला रही हूँ। यानी कि आपको इसे अपनी उंगलियों की टिप से हल्की हल्की बालों पे मसाज देना होगा, जिससे क्या होगा, आपके बालों की जड़ों पे प्रेशर भी नहीं जाएगा हेवी और बहुत अच्छी तरीके से जड़ एब्जॉर्ब कर लेगी। और आपको दोनों हाथ से तेल नहीं लगाना चाहिए बालों में, दोनों हाथ से आप लगाएंगे ना तो आपके हाथों से ताकत बालों में चली जाती है। तो हमेशा एक ही हाथ का यूज़ करें तेल लगाने के लिए और एक हाथ में कट-, कटोरी रखें। फिर मैंने इसमें थोड़ा सा बादाम रोगन मिला लिया है, ताकि मैं ठंड में जब भी लगाती हूँ ना तो मैं बादाम रोगन ज़रूर मिलाती हूँ तेल में, क्योंकि वो गर्म तासीर का होता है और कोकोनट ऑयल थोड़ा सा ठंडी तासीर का होता है, तो वो थोड़ा सा बैलेंस हो जाता है, नुकसान नहीं देता है ठंडी तासीर, क्योंकि ठंड में अधिकतर ठंड ज़्यादा लगती है तो मैं इसमें बादाम रोगन तो ज़रूर मिलाती हूँ। अगर आपके पास ये इमामी ब्रांड का नहीं है तेल तो आप इसमें बादाम का तेल, ऑलिव ऑयल और विटामिन ई का एक कैप्सूल और कोकोनट ऑयल, ये बन जाता है आपका परफेक्ट hair oil, जो कि आपके बालों को मजबूत बनाता है, शाइनी बनाता है। और आपको हमेशा बालों में तेल ज़रूर लगाना चाहिए। जब भी आप अपने बाल धोने जा रहे हैं, वॉश करने जा रहे हैं, उसके एक दिन पहले लगाएं या फिर एक दो घंटा पहले लगाएं, पर तेल तो ज़रूर लगाना है। और आपने अगर सोचा है कि हमें hair stariaghtner का यूज़ करना है या हेयर ड्रायर का यूज़ करना है, तो फिर भी आपको उसके दो तीन दिन पहले से आपको अपने बालों पे ऑयलिंग करना शुरू कर देना चाहिए, जिससे आपके बाल इस प्रकार का टॉर्चर सहन कर सके। अदरवाइज़ आपने इस प्रकार की मशीन का यूज़ किया बालों पे तो डेफिनेटली आपके बाल ज़्यादा झड़ने लग जाएंगे, फ्रीजी होने लग जाएंगे, रूखे रूखे से लगेंगे, नेचुरल चमक रहती बालों में वो सारी डल होने लग जाएगी और फिर आप इधर उधर सर्च करते रहेंगे कि अब हम क्या करें। तो ये सही रेमेडी होती है बालों में तेल लगाने की। किसी भी मौसम में लगाओ, ये तरीके से लगाओ। गर्मी के मौसम में भी आप कोकोनट ऑयल को ल्यूकवार्म कर सकते हैं, ठंड के मौसम में तो ज़रूर करना है। और ये जो आप देख सकते हैं इमामी का जो ऑयल है, इसमें आपको इतने सारे ऑयल मिल जाते हैं, तो एक ऑयल में आपको इतने सारे तेल का पोषण मिल जाएगा अपने बालों में। तो आप ये अपने पास तो ज़रूर रखें, स्पेशली जो ट्रेवल करते हैं उन्हें तो अपने पास ये वाला ऑयल ज़रूर रखना चाहिए। मैं इन सभी की ऑयल की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगी। अगर आप ऑनलाइन लेना पसंद करते हैं तो आप वो लिंक को क्लिक करके खरीद सकते हैं। मैंने क्योंकि ये सारे तेल अमेजोन से खरीदे हैं, क्योंकि घर बैठे मिल जाते हैं, हमें मार्केट में ढूंढना नहीं पड़ता है और थोड़ा बहुत डिस्काउंट भी मिल जाता है एमआरपी से। तो ये मुझे बहुत अच्छी बात लगती है अमेजोन से ख़रीदने की। तो मैंने आपको अपना एक्सपीरियंस और रिव्यू बताया ऑयलिंग लगाने का बालों में, स्पेशली उन लोगों के लिए जो बहुत ज़्यादा मशीन यूज़ करते हैं अपने बालों के लिए, छोटे-छोटे फंक्शन के लिए, क्योंकि मैं भी यूज़ करती हूँ hair stariaghtner का, हेयर ड्रायर का। तो मैं इस प्रकार से अपने बालों को पोषण देती हूँ, जिसकी वजह से बालों में किसी प्रकार का नुकसान नहीं होता है और बाल बिल्कुल हेल्दी बने रहते हैं। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया तो इसे कीजिए लाइक। आपने देखा है इस चैनल को पहली बार तो कीजिए चैनल को सब्सक्राइब और साथ में कीजिए बेल आइकन को क्लिक, ताकि आपको इसी प्रकार की इन्फॉर्मेशन वीडियो मिलती रहेगी समय पे। और इस वीडियो को लास्ट तक देखने और सुनने के लिए आप सभी व्यूअर्स का बहुत बहुत धन्यवाद।